सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारा यूट्यूब चैनल पर and we are here with another video. जैसे कि आप सबने थंबनेल के अंदर देख लिया होगा कि यहाँ पे हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से बीएड, जिसका सेकंड प्रोविजनल लिस्ट जो है वो सिलेक्शन लिस्ट आउट हो चुका है, ठीक है। तो जिन जिन बच्चों ने बीएड के लिए अप्लाई करा था kashmiruniversity से, प्राइवेट जो भी Affiliated Colleges हैं, तो उनका जो है वो सेकंड सिलेक्शन लिस्ट जो है वो आउट हो चुका है। और जिन जिन बच्चों ने अप्लाई करा था वो देख सकते हैं, सिंपली ऑन the link आपको देखने को मिल जाएगा हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। सिंपली उस लिंक पे टैप करो और जो भी आपने कॉलेज प्रेफर करा था, आपने जब फॉर्म फिल करा था, तो सिंपली उस कॉलेज का आप जो है वो वहाँ पे देख सकते हो अपना नाम, ठीक है। और इसमें ये आ गया कि आपको Admission Form जो है वो फिल करना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो जो हम बात करेंगे यहाँ पे और थोड़ा सा डॉक्यूमेंट्स बता देंगे, तो सबमिट कर दो आप, ठीक है। ऑनलाइन होगा ये फॉर्म, ठीक है। इसका भी लिंक आपको जो है वो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। सिंपली इस लिंक पे टैप करना और अपना जो रजिस्टर नंबर है वो फिल करना, जो भी आपका सॉरी एप्लीकेशन नंबर है, और आपका डिटेल आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आप अपना सारा क्वालिफिकेशन वगैरह सारा फिल करोगे, ठीक है। और ये थर्टी फर्स्ट जैन से लेके सिक्स फैब तक चलने वाला है आपका। उससे पहले पहले आपको सारी चीज़ें करनी है, ठीक है। और उसके बाद आपको कॉलेज जाना है, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट्स लेके जो भी आपका Admission का फॉर्म मिलेगा सबमिशन करने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ओरिजिनल फॉर्म है, ठीक है। और जो जो आपका कंसर्न कॉलेज होगा, जो भी आपको कॉलेज मिला होगा, ठीक है। और इसके लिए भी उन्होंने लिखा है कि आपको कंप्लीट करनी है ये सारी Admission की फॉर्मेलिटीज़ अप टू सिक्स फैब तक, ठीक है। और उसके बाद अगर कोई Admission सॉरी सीट वैकेंट रह जाती है तो वेटिंग लिस्ट फिर से आउट होगी। अब आज थोड़ा सा डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। एनओसी लेके आना है, एनओसी उन बच्चों को लेके आना है जो ऑलरेडी इन सर्विस कैंडिडेट हैं, यानी कहीं पे जॉब कर रहे हैं, ठीक है। और उसको कंसर्न जिस डिपार्टमेंट में वो जॉब कर रहे हैं वहाँ से वो एनओसी लेके आएंगे, यानी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। और एक आपको एफिडेविट बनाना है, ठीक है, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट, ठीक है। और जिसमें आप लिखोगे कि I am not rolls of any other institution, मतलब मैं कहीं दूसरी जगह पे इनरोल नहीं हूँ, तो जो भी डॉक्यूमेंट मैं सबमिट कर रहा हूँ सारे जेन्यून है, यानी एकदम एक्यूरेट है, ठीक है, और रिलायबल है। और रिजर्व कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर किसी बच्चे का है तो उसमें लिख देना है कि मैंने आज तक बेनिफिट नहीं लिया, तो लिखने की ज़रूरत नहीं है ये वाले, लेकिन ये लिख देना है कि जो भी कॉलेज के रूल एंड रेगुलेशन होंगे मैं स्ट्रिक्टली फॉलो करूँगा, ठीक है, या उनके अकॉर्डिंग रहूँगा। मैं कोई अगर कहीं पे मैं मिस इन्फॉर्मेशन या कोई concealment of any information provide करता हूँ तो मेरा Admission जो है वो आप उसी टाइम कैंसिल कर सकते हो और मेरे खिलाफ लीगल एक्शन भी ले सकते हो। तो ये आपको जो है वो लेके आना है और लास्ट में ये लाइन लिख देना कि ये जो एफिडेविट है मैं इसको अपनी इच्छा के अनुसार जो है वो सबमिट कर रहा हूँ without any pressure, compulsion, fraud and ये हो गया, ठीक है। और बाकी आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, मार्क्स कार्ड चाहिए आपको, ठीक है, और प्रोविजनल करेक्टर चाहिए, ठीक है, जो लास्ट अटेंडेड इंस्टीट्यूशन होगा वहाँ से मिलेगा आपको ये। और रिजर्व कैटेगरी अगर किसी ने अप्लाई करा था, कैटेगरी का बेनिफिट अवेल करना चाहता है अगर कोई, तो उसको कैटेगरी सर्टिफिकेट भी लेके आना होगा, ठीक है, और अप्लाई कर देना, ठीक है। और पहले तो अगर आपने करा होगा तो ऑटोमेटिकली कैटेगरी का ऑप्शन वहाँ पे आ जाएगा जब आप Admission Form फिल करोगे। और migration certificate very very important, और ये उन बच्चों के लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है जिन बच्चों का क्या है कि अदर देन kashmiruniversity, यानी kashmiruniversity से उनका लास्ट कोर्स नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल जम्मू यूनिवर्सिटी से कोई बच्चा है, उसका लास्ट कोर्स जम्मू यूनिवर्सिटी से है या कोई अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटी से है, तो उन सभी को उस माइग्रेशन सर्टिफिकेट लेके आना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन जो सॉरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका फुलफिल होना चाहिए जो भी मांगा गया है। बाकी ये था, और बाकी आपको कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। और आपको लिंक दोनों के मिल जाएंगे हमारे कहाँ पे, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। एक तो एडमिशन फॉर्म का लिंक भी आपको देखने को मिल जाएगा वहाँ पे, और दूसरा आपको जो लिस्ट का भी, ठीक है, जो आपका लिस्ट है कि आपका नाम आया कि नहीं, वो कैसे विजिट करना है, वो भी आप जो है वो simply tap on the link और आप जो है वो वहाँ से देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ जो भी आपने कॉलेज अपना ऑप्ट करा था, प्रेफर करा था। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हैव अ गुड डे।